हेलो गाइस, वेलकम बैक. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाइथन में एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में। तो इस वीडियो में हम जितने भी आपके जो कीवर्ड्स यूज होते हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग में, वो सारे कीवर्ड्स पर बात करेंगे। साथ में ही हर कीवर्ड को यूज करके एक छोटे-छोटे से प्रोग्राम के एग्जांपल्स भी देखेंगे फटाफट से, ताकि आप जो हैं वो बिल्कुल इस सब्जेक्ट के लिए, मतलब ये जो टॉपिक है एक्सेप्शन हैंडलिंग, उसके लिए कम्प्लीटली रेडी हो जाएँ इस छोटी सी वीडियो में। तो चलिए बिना देर किए फटाफट शुरू करते हैं। एंड मुझे लगता है कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, एक बार वो भी आप जल्दी से चेक कर लो, नहीं किया है तो तुरंत से कर लो, और इसको वीडियो को बाद में अपने दोस्तों से भी जरूर शेयर करना। तो चलिए देखो, एक्सेप्शन किसको बोलते हैं, सबसे पहली बात ये आती है। तो जब हम प्रोग्राम बना रहे हैं और यदि आपने कहीं सिंटैक्स में मिस्टेक कर दी या स्पेलिंग गलत लिख दी, है ना, सिमांटिक्स या सिंटैक्स में अगर कोई गलती कर दी तो उसको बोलते हैं एरर। दूसरा होता है एक्सेप्शन, मतलब कि जब आपका प्रोग्राम नॉर्मली रन कर रहा था लेकिन अचानक से ऐसा कोई इवेंट हुआ जिसके कारण जो उसका नॉर्मल फ्लो ऑफ एग्जीक्यूशन था उसमें प्रॉब्लम आ गई, तो उसको बोलेंगे हम एक्सेप्शन। ठीक है, तो ये जनरली कब होता है, जब हमारा प्रोग्राम रन कर रहा होता है उस समय, ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन। ठीक है, तो इसके आ जाने से क्या होगा कि आपका प्रोग्राम जो है उसका एग्जीक्यूशन रुकेगा नहीं, बट उसका जो नॉर्मल फ्लो है वो चेंज हो जाएगा। तो हम देखेंगे अभी एग्जांपल्स के थ्रू। तो हम जो कीवर्ड्स की बात कर रहे थे वो है यहाँ पर सबसे पहला कीवर्ड है ट्राई। इस ब्लॉक के अंदर आप उस कोड को रखोगे जिसके ऊपर आपको डाउट है कि भैया ये जो कोड है इसमें गड़बड़ हो सकती है। ठीक है, जिस कोड में आपको डाउट है कि इसमें कोई प्रॉब्लम आ सकती है, कोई एक्सेप्शन आ सकती है, उस पूरे जितने भी लाइंस हैं उस कोड की वो सारी हम कहाँ रख देंगे, ट्राई ब्लॉक के अंदर। और यहाँ पर एक चीज मैं फिर से याद दिला दूँ कि पाइथन में हम ब्लॉक कैसे बनाते हैं, इंडेंटेशन के थ्रू, मतलब शुरुआत में स्टेटमेंट के शुरू में हम स्पेसेस दे देते हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर करली ब्रैकेट्स का कोई फंडा है नहीं। ट्राई में हम उन चीज को रख देंगे। अब, अब वहाँ पर अगर कोई एक्सेप्शन आ गया है तो उसको कैसे हैंडल करना है ये हम रखेंगे इस एक्सेप्ट नाम के ब्लॉक में। तो एक्सेप्ट हो गया हमारा दूसरा कीवर्ड। ठीक है, उसके बाद में हम आ गए थर्ड में। थर्ड में हमारे पास आ गया एल्स। एल्स कब एग्जीक्यूट होगा, जब आपके प्रोग्राम में कोई भी एक्सेप्शन या एरर नहीं आएगी तब एल्स एग्जीक्यूट होगा। ये कब एग्जीक्यूट होगा, एक्सेप्ट, जब कोई एक्सेप्शन आ जाएगा तो एक्सेप्ट एग्जीक्यूट होगा, और अगर नहीं आया तो एल्स एग्जीक्यूट होगा। और एक मिलेगा हमको फाइनली ब्लॉक। तो आपका फाइनली, जैसा कि इसका नाम से समझ में आ रहा है कि फाइनली ये तो होना ही है, है ना। तो फाइनली ब्लॉक में आप जो भी लिखोगे वो हमेशा एग्जीक्यूट होगा, भले ही आपका एक्सेप्शन आए या ना आए, लेकिन फाइनली वाला जो है वो वाला कोड हमेशा एग्जीक्यूट होगा। तो चलिए हम इसको फटाफट से देख लेते हैं एक प्रोग्राम के थ्रू। तो यहाँ मैंने सिंपल ट्राई और एक्सेप्ट लिया है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि हम एल्स और फाइनली को भी हर बार लें, बट एक ट्राई के साथ कम से कम एक एक्सेप्ट होना ज़रूरी है। तो देखो ट्राई के अंदर मैंने क्या ले लिया? प्रिंट एक्स अब यहाँ आप देखोगे कि मैंने एक्स में कोई वैल्यू दी ही नहीं थी, इसका मतलब एक्स तो डिक्लेयर हुआ ही नहीं है। और हम डायरेक्टली क्या करवा रहे हैं, उसको प्रिंट करवा रहे हैं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे क्या आएगा, एक एक्सेप्शन आएगा। वो एक्सेप्शन को कौन हैंडल करेगा तो ये हमने एक एक्सेप्ट ब्लॉक लगा दिया। और इसके अंदर प्रिंट करवा दिया कि एन एक्सेप्शन अकर्ड तो जैसे ही क्या होगा, ये वाला जो प्रोग्राम है, इसमें यहाँ पर कंट्रोल गया तो एक्सेप्शन आएगा और ये वाली लाइन प्रिंट हो जाएगी। तो ये जिस पे आपको डाउट था कि इसमें एरर आएगी, उसको किसमें रख दिया हमने? ट्राई के अंदर। तो सिंटेक्स क्या बनेगा हमारा? ट्राई उसके बाद कॉलन और ये देखो स्पेस देने के बाद लिखा है प्रिंट एक्स अगर और लाइंस होती तो हम प्रिंट एक्स के जस्ट नीचे से ही शुरू करते हैं। उसके बाद हम आ गए एक्सेप्ट ब्लॉक में, यहाँ पर एक्सेप्ट कीवर्ड यूज़ किया, उसके बाद कॉलन लगाया है और फिर इंडेंटेशन दे के हमने ये वाली लाइन लिख दी है। ठीक है, अब हम दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं कि यदि आपको जो है एक्सेप्शन का टाइप पता है, एरर पता है यदि आपको, तो हम डायरेक्ट उसका नाम भी दे सकते हैं। तो हम इस, जब हम एक्सेप्ट कीवर्ड के साथ में नाम लिख रहे हैं एरर का, तो इसको बोलेंगे हम स्पेसिफिक एक्सेप्शन। लेकिन जब सिर्फ़ एक्सेप्ट लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ? जनरल एक्सेप्शन। दोनों में क्या डिफरेंस है? स्पेसिफिक क्या करेगा? उस सिर्फ़ पर्टिकुलर एक्सेप्शन को ही हैंडल करेगा। जबकि ये जो एक्सेप्ट लिखा था, जो जनरल एक्सेप्शन को शो करता है, ये सारे टाइप के एक्सेप्शंस को हैंडल करेगा। ठीक है, तो जब हम आए यहाँ पर, तो यहाँ हमने क्या कर दिया, अगेन वही पिछला प्रोग्राम जो था अपना, एक्स को प्रिंट करवाया। और यहाँ पर क्या होगा, एक्स क्योंकि डिफाइंड है नहीं, तो इस तरीके की एरर को बोलते हैं नेम एरर। तो हमने ये जो लिखा है एक्सेप्ट स्पेस नेम एरर, तो जैसे ही एक्सेप्शन आया तो उसने देखा हाँ भाई ये नेम एरर वाला एक्सेप्शन है, तो वो इस वाले एक्सेप्ट को एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ आपको मिल जाएगा प्रिंट होके variable x is not defined, और ये वाला एक्सेप्ट जो है वो स्किप हो जाएगा। यदि यहाँ पर दूसरा कोई मान लो x divided by zero कर देते हैं हम, या प्रिंट के अंदर लिख देते हैं फाइव डिवाइडेड बाय जीरो, तो क्या होता, डिवीजन बाय जीरो एरर आ जाती। ठीक है, ये जीरो डिवीजन एरर। तो उस केस में ये वाला एरर नहीं था, है ना, जीरो डिवीजन, इसका नाम तो नेम एरर दिखा रखा है, अगर जीरो डिवीजन करवाते तो ये उसको फुलफिल नहीं करता, तब क्या होता, तब ये हैंडल करता उसको। क्यों करता, क्योंकि ये है जनरल एक्सेप्शन, ये सारे टाइप के एक्सेप्शंस को हैंडल कर लेगा, तो ये आपका एग्जीक्यूट हो जाता। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि यदि हमारे पास में एल्स दिया हुआ है तब क्या होगा। तो देखो सिंपली हमने क्या किया था, ट्राई में गए, प्रिंट करवाया हेलो, तो हमको देख के समझ में आ रहा है कि कोई एक्सेप्शन आएगा नहीं, तो एक्सेप्शन नहीं आएगा तो हम किसमें जाएँगे, हम जाएँगे एल्स में, और एल्स में क्या प्रिंट होगा, नथिंग वेंट रॉन्ग।
ठीक है? तो यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना है कि हर किसी के सिंटेक्स में कीवर्ड के बाद कॉलन आ रहा है है ना? एल्स के बाद भी कॉलन आया है। अब हम एक देख लेते हैं फाइनली वाला। तो हम आ गए यहाँ पर। यहाँ हमने एक्स को प्रिंट करवाया, डेफिनेटली अपने इसमें एरर आएगा क्योंकि एक्स आपने डिफाइन नहीं किया है, डिक्लेयर नहीं किया है। तो एक्सेप्शन आएगा तो इसमें कंट्रोल जाएगा और यहाँ क्या प्रिंट हो जाएगा, समथिंग वेंट रॉन्ग। इसके जस्ट बाद क्या मिल गया, फाइनली। तो फाइनली मिलने का मतलब क्या था कि ये तो एग्जीक्यूट होगा ही। तो देख लो यहाँ प्रिंट करवा दिया हमने, the try except is finished. तो ये प्रिंट होने के बाद हमना ये भी प्रिंट होगा। अब यदि मान लो कि मैं ऊपर डिक्लेयर कर देती एक्स को और फिर एक्स को प्रिंट करवाती तो कोई एक्सेप्शन नहीं आता। जब एक्सेप्शन नहीं आता तो ये वाली लाइन जो थी वो प्रिंट नहीं होती, बट तब भी फाइनली जरूर एग्जीक्यूट होता। यही हमने आपको स्टार्टिंग में बताया है कि फाइनली जो है वो एरर आएगा तब भी एग्जीक्यूट होगा और एरर नहीं आएगा तभी भी एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, so this was all about, सिर्फ इतना सा था आपका एक्सेप्शन हैंडलिंग का पूरा कंसेप्ट। ठीक है, इसमें ये आपको चार कीवर्ड्स जो हैं ये ध्यान रखना है। ट्राई, जिसमें एरर आ सकती है वो ब्लॉक ट्राई में जाएगा। एक्सेप्ट मतलब कि अगर एक्सेप्शन आ जाए तब आपको क्या करना है, कुछ प्रिंट करवाना है या कोई प्रोसेस करवानी है तो हम एक्सेप्ट में लिख देंगे। एल्स में हम लिखेंगे यदि एरर नहीं आती है तब क्या करना है। और फाइनली का मतलब कि भैया एरर आए चाहे नहीं आए, है ना, एक्सेप्शन आए या नहीं आए, ये फाइनली जो है ये तो एग्जीक्यूट होगा ही। ठीक है, सो ये था हमारा exception handling and I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। So thank you so much for watching. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।